करने के लिए आरिफ साब मैं फॉस तालू करता हूं मुझे इतनी जादा जानकारी नहीं है थोड़ा बात मुझे common sense की जानकारी है सर कि ऐसा लगता है जंग लडने में बहुत जादा पैसा लगता है एक brigade को एक division को एक core को mobilize करने में किसी भी एक मुल्क का नाक से खुन निकल है सर फिर हम यह पाकिस्तान की बात कर रहे हैं जिसको हाल में जकात में चावल की बोरियां मिली थी तो यह सोचे कि भारत से जंग लड़ ले तो फिर थोड़ा सा मानने वाली बात नहीं है यह जंग तो पाकिस्तान बिलकुल नहीं लड़ सकता क्योंको 71 के बाद इन्होंने फैसला कर लिया था कि भाई इन से नहीं लड़ सकते यह तो हमारे कपड़े तक उतार लेते हैं तो जंग तो नहीं लड़ सकता पाकिस्तान की तो मजबूरी है पाकिस्तान तो इस वक जो एकॉनोमिक बेक्ग्राउंड चल रहा है पाकिस्तान का उसमें कुछ बाय करना चा इंडिया के साथ पीस को और इंडियन डेलिगेशन भी अभी दुबाई गया था और पाकिस्तान का कमेंट आया कि इसराइल की उपर कारवाई होनी चाहिए पाकिस्तान कभी ये नहीं कहेगा कि हम इसराइल की उपर कारवाई करेंगे और आज जो पाकिस्तान फिलिस्तिनियों के लिए रो रहा है उसका खुद ज्याओ लग ने 25,000 तो मार दिये थे ब्लाक सप्टेंबर अगर आप देखें वो भी लेट 70s की बात है ब्लाक सप्टेंबर 79, 78 की बात है इप आम नाट मिस्टेकन ब्रिगेडी रिवा करता है ज्या लाजाली हो गई साब वो पलेस्टिनियंस के खिलाफ इसरेलियों एक्शन यह तो ऐसी है लोग ठीक है ऊपर से एरान कह रहा है उसके उपर इरान जो वैसी अंदर से मरा हुआ है और तुर्की एक बात बताई है तुर्की पता नहीं क्यों चाथ तुर्की के पास तो पैसे पैसे नहीं है तुर्की के पास पैसे नहीं है बस तुर्की यह है कि यॉर्ट में उसका हिस्सा आता है तो इसलिए तुर्की थोड़ा बोध ठीक ठाक बचा हुआ है तुर्की के पास जादा पैसे बह 내일co昨 रूप इसमोर्ग वाजनि अन्हीं कुछ बसका नहीं है अडेके इ इस्राइल विल विन दिस वार अट्रिशन इंडिया शुट सपोर्ट इस्राइल येस मैं फिर कहता हूं कोलाटरिल देमज ये ठीक बात रहें है अगर कोई पलेस्टीन बच्छा मरे तो ये गलत चीज़ है सर्फ आई के नेवर कंड्रोन देट बट येस वी मस्ट आलसो से कि अगर कोई बगवान न करे अगर कोई इस्राइली बच्छा मरे तो इवन डट इस रॉंग वहीं गलता लोग क्या करें इंडिया में हुमन राइट वाले जो अपने हुमन राइट की दु कर रहे हैं और यह अपने आपको बेचारा बोलते हैं यह विक्टम काड़ प्ले करते हैं हमास वाले और दूसरी तरह देख लिए हेजबुल्ला वाले हैं टोटली एरान फंडिट यह तो सुननी है वो पूरा शिया मेलिशिया है यह हुआ कैसे सर्व यह हुआ कैसे तो इन् लोगों ने रखे अपने highly populated areas में जो कचा कच भरें हैं ठीक है इन्होंने अपने populated areas में rocket रखें बिल्डिंगों के बीच में और वहां से इन्होंने rocket अपने इसराइल की उपर fire करें कुछ तो इसराइल ने रोख दिया iron dome से कुछ गर गए अब इसराइल ने जब जवावी कर हैं कि बारत पाकिस्तान की बीच मुझागरात हो रहे हैं चुपके से वो को कह रहा है कोई ऑधार एक से एक को कोई रहा है ये 99 परसें जो बात्चीत हैं चल रही है यह यह पाकिस्तानी मीडिया में इन प्रिशानी ने हो चलाइक निया चलता षए एक महल बनाने के ए अप देखेगा इंडिये इंद्युलल भी नहीं है प्रिंस मोहमद बिन सल्मान से भी मिलने जाएंगे तो कमर जाविद बाजवा साथ मिलने जाएंगे और उनकी पहले मीटिंग होगी इवडान खान की बाद में होगी यह पाकिस्तान में हो सकता है इंडिया में ऐसा नहीं है कि मोदी जी जा रहे हैं और यहां पर चीफ अवामी स्टाफ यह सब नहीं होता हमारे यहां पर तो यहां पर जो भी होगा अगर पाकिस्तान के साथ मुझारात होंगे वो खुल के सामने आएंगे हमारे साथ और यह बैक चैनल टॉक्स तो चलती ही पाकिस्तान इंडिया तो छोड़िया पाकिस्तान तो कबसे मुझारफ के टाइम से भी पहले पाकिस्तान तो इसराइल के साथ भी बात कर रहा है जिसको डिप्लोमाटिक लिए रेकोगनाइज नहीं करता तो यह इंटेलिजन्स एजन्सी के बीच में डिरेक्टर मिलिटरी है वो शांत हो गया अभी लाल के लिए और ठीक है आट सोके मतलब देखें लाइन ऑफ कंट्रोल जब शांत नहीं था जब वहाँ पर खून बहरा था तब हमने नहीं गोला कि इसको शांती होनी चाहिए यहां पर शांत हो गया हम कह रहे हैं यह भी ठीक है वो भी ठीक है तो मुझे कॉमन सेंस की एजान का रही है सर कि ऐसा लगता है जंग लडने में बहुत ज़्यादा पैसा लगता है एक ब्रिगेड को एक डिविजन को को मोवलाइज करने में किसी भी एक मुल्क का नाक से खुन निकल जाता है सर फिर हम यह पाकिस्तान की बात कर रहे हैं जिसको हाल में जकात में चावल की बोरियां मिली थी तो अगर यह सोचे कि भारत से जंग लड़ ले तो फिर थोड़ा सा मानने वाली बात नहीं है यह जंग तो पाकिस्तान बिल्कुल नहीं लड़ सकता क्योंको 71 के बाद इन्होंने फैसला कर लिया था कि भाई इन से नहीं सकते हैं यह तो हमारे कपड़े तक उतार लेते हैं तो जंग तो नहीं लड़ सकता पाकिस्तान की तो मजबूरी है पाकिस्तान तो इस वक जो एकोनोमिक बेक ग्राउंड चल रहा है पाकिस्तान का उसमें कुछ बाय करना चा रहा है इंडिया के साथ पीस को और इंडियन ड वेस्ट भारत को परसुएट कर रहा है कि पाकिस्तान के साथ आप बेड़ जाएं टेबल पे बिल्कुल आरिफ साथ ऐसा बिल्कुल मुम्किना हो भी सब्सक्राइब इसको हम नगार नहीं सकते बरहल हविंग सब डैट मैं यह कहाना चाहता हूं आपसे की पाकिस्तान का जो मा कश्मीरा से नहीं और बॉक है ऐला एला यहाद लख पाकिस्तान का यह भारत के लिए बहुत बैस्ट एक रवनेपिशल को यह बहुत इंट अर्वी जर्रुनेल अगर पाकिस्तान बाहर जाता किसी अरब मुल्क में और यह कहता कि सब्सक्राइब हमारे यहां बिजली की प्रॉब्लम है कराची में आपका तालू कराची से कराची में अगर पानी की प्रॉब्लम है तो कराची तो समंदर के बगल में है कोई भी अरब देश पैसा देखके पचास या सो डिसालिनेशन प्लांट्स लगा देता वहाँ पर, कोई मस्दा नहीं था वहाँ पर, बलोचिस्तान में पचास या सो हजार डिसालिनेशन प्लांट्स अरबों के पास पैसे कमी है, वो लगा देते लेकिन पाकिस्तान जब भी गया या तो खेरात मांगने गया या पर कश्मीर के बरें बात करने गया तो जितना पाकिस्तान कश्मीर कश्मीर करेगा वो अपनी पीट पर खुद खंजर भौक रहा है उसको यह जो कहते हैं न कि रौ वालों ने साज़िश कर दी राइट कश्मीर में यह हो गया कश्मीर इन्होंने कश्मीरियों को भी कुछ कश्मीरी सारे नहीं इन्होंने कुछ कश्मीरियों को भी गलत उम्मीद दी और पांच अगस्त के बाद इन लोगों ने बोला कि सब ठीक है हम इंडिया के साथ ट्रेड बंद कर रहे हैं कर दो बंद मजाबी में करता है ना सबुकी कर दो फिर तीन चार हफते के बाद एक चुटी से रिक्वेस्ट आई कि वो जो दवाईयों का मामला था वो तो सिंसला जारी रहे वह लेख दो फिर अभी हाल फिलाल में और उन्हों बोला कि फूरी टेड चलनी चीए फिर और तालिस गंते के बाद देखे हमें पाकिस्तानी मार्केट से कोई फरक नहीं पड़ता आज भी पाकिस्तान में धड़लने से हिंदुस्तानी माल दिख रहा है बस वो कतर से आता है और दोन नहीं वहीं पाकिस्तान नहीं खरीद नहीं है तो हमें बार तो मिली जाएगा क्वाइट के नहीं को है और इंडिया का भी एक री कैलिबरेशन हुआ है जो बीच में मीडिया में रिपोर्ट साइंटी वनकोर जो है मत्रवाली उसको री कैलिबरेट करा गए इंस्टेट ऑफ पाकिस्तान यू लुक अट चाइना तो ठीक एक माइंसेट भी है कि पाकिस्तान को हैंडिल करने में अभी अभी हजरर्त पहमद चाइब को किसी ने खाका बनाया बिट जो कि नहीं बनाना चाहिए तो मैं कोद कह रहा हूं इंदू मैं कह रहा हूं नहीं बनाना चाहिए ता किसी भी मजध के करने का कोई हक नहीं चलिये किसी फ्रांसी सीना खाका बनाया ठीक है भाईयों ने अपने मुल्क जला दिया आप एक फ्रांसी सीना खाका बनाया या एक फ्रांसी सीना उसको च्छापा या किसी ने कुछ करा एक्स वाई जर्ड काम करा आपने बिलियन्ज ओव डॉलर्स अपने मुल्क के नुकसान कर दिया आपने कितने सौ अपने पुलिस वालों और रेंजर्स को आपने मारा पीटा आपने अपनी मुल्क की महिशत 10-15-20 दिल के लिए मैंने वह ने तबाह कर दी आपने पाकिस्तान की को मिट्टी में मिला दिया आपने डिप्लोमाटिक डिप्लोमाटिक रिलेशन्स खतम कर दी अपने यूरोपी निन के साथ आपने उनको GSP प्लस में रगेद दिया गया है FATF का सुनवाई होने वाली है किसी भी दिन हो जाएगी अरिक साब बात बताईए न ऐसे मुल्क को क्या दुश्मन की जरुवत है क्या इसको रॉर इंडियन आर्मी की जरुवत है इसको नहीं यह खुदी अपने को निप्टा रहे है तो हमारे लिए अच्छा है जितना कश्मीर कश्मीर करेंगे हम तो कह रहे है कि बागवान करें अगले 50 साल तक रोज यह कश्मीर कर दाण गरें क्योंकि फिर यह जब जाएंगे बहार और इस अब यह जब अजब अरुसाइंगे यह जब रश्या जाएंगे चाइनवे यह किसी भी मुल्क में जाएंगे यह अपनी मुल्क की बहतरी की चीज़ नहीं मांगेंगे उनसे यह यह नहीं बोलेंगा कि यहाँ पर एक बायान दे लिजए तु हमारे अच्छा है पाकिस्तान डूब रहे कश्मीर के बज़ेंगे और कश्मीर पाकिस्तान को लेकर 90 % डूब चुका है 10 % और दूब जाएगा झाल